इस एपिसोड में R K college of law Firozabad द्वारा 1 जुलाई 2024 से लागू नए कानूनों द्वारा प्रावधानों में बदलाव के श्रृंखलाबद्ध तरीके से आम जनता तक पहुंचने की मुहिम है।
अब हमारा विषय है Organised Crime. Organised Crime होते क्या हैं? Organised Crime का अर्थ है कि जब कोई व्यक्ति एक लंबे समय तक kidnapping, robbery, stealing, chain snatching, bribery जैसे अपराधों में लंबे समय तक संलिप्त रहता है तो उसे Organised Crime की संज्ञा दी गई है। क्या नए प्रावधान में परिवर्तन आए हैं? इसके बारे में समझने वाली बात यह है कि नए प्रावधान में Organised Crime को अलग से परिभाषित किया गया है और अलग से इसके लिए दंड की व्यवस्था भी की गई है। तो क्या पहले इसके लिए दंड की व्यवस्था नहीं थी? Organised Crime के लिए अलग से दंड की व्यवस्था नहीं थी। इसमें जो दंड की व्यवस्था थी वो प्रत्येक ऑफेंस के लिए अलग-अलग से थी, पृथक पृथक व्यवस्थाएं थी। इस बार दंड की व्यवस्था Organised Crime के लिए अलग से सेक्शन 111 में की गई है। जी,
नहीं तो ये जो Organised Crime है, इसमें किस तरह के क्राइम्स को आप इन्वॉल्व करते हैं? मीन्स कि ये तो एक ग्रुप ऑफ पीपल जिनको करता है उनको Organised Crime बोलते हैं जनरली।
यहाँ पे है ना, ग्रुप ऑफ पीपल से ज़्यादा ज़रूरी जो शब्द है वो है एक सीरीज ऑफ एक्ट्स। जब कोई व्यक्ति एक ही प्रकार के अपराधों में लगातार संलिप्त रहता है तो यहाँ पे उसे बताया जा रहा है कि Organised Crime कर रहा है, एक पूरी योजना के तहत उसी प्रकार की प्रवृत्ति में, उसी प्रकार के कार्यों में लगातार संलिप्त रहता है।
तो it has no relation with the crime which is done by the number of people.
हाँ, number of people, it has no relation. हाँ, वो रिलेशन नहीं है, बिल्कुल वो डिफरेंट है।
वो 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 हाँ, वो वो डिफरेंट है, ये अलग है। जो एक आदमी लगातार करता चला आ रहा है उसको Organised Crime में रखा गया।
हाँ हाँ, Organised Crime में वो पूरी योजना के थ्रू।
तो अब इसके तो अब इसके दंड दंड में पहले क्या था और अब क्या है?
जी, प्रश्न यह है कि क्या पहले दंड अलग था? और जी बिल्कुल, प्रत्येक अपराध के लिए जो पहले दंड था, आज भी दंड की व्यवस्था अलग-अलग तो है ही, लेकिन यदि कोई व्यक्ति लंबे समय तक उस अपराध को करते चला आ रहा है या उस प्रकार के अपराध में रेगुलर संलिप्त रह रहा है तो उसके लिए पृथक से दंड की व्यवस्था की गई है। दंड की व्यवस्था कैसे की गई है? यदि Organised Crime को करते समय किसी प्रकार से मृत्यु कारित हो गई है तो उसके दंड की जो व्यवस्था की गई है उसमें या तो व्यक्ति को मृत्यु दंड दिया जाएगा या आजीवन कारावास दिया जाएगा। और अन्य किसी मामले में जिसमें मृत्यु कारित नहीं हुई है उसमें कम से कम 5 वर्ष की सजा दी गई है और अधिक से अधिक आजीवन कारावास की व्यवस्था की गई है।
ये ये जभी है जब ये प्रूव हो जाए कि ये आदमी लगातार इसी तरह के क्राइम करता चला आ रहा है।
जी बिल्कुल, जब यह साबित हो जाएगा कि यह व्यक्ति ऐसे इस प्रवृत्ति के कार्यों में लंबे समय से संलिप्त है, तब इसके लिए ऐसे दंड की व्यवस्था है। अदरवाइज एक सिंगल एक्ट के लिए अलग से ऑफेंस दिया गया है, उसके लिए अलग से दंड की व्यवस्था की गई।
पहले कानूनों में सिर्फ सिंगल एक्ट को ही कंसीडर करते थे।
हाँ बिल्कुल, पहले कानूनों में केवल सिंगल एक्ट को ही कंसिडर करते थे और जो व्यक्ति लंबे समय से इसमें संलिप्त है उसके लिए कोई अलग से व्यवस्था नहीं थी, जिसकी व्यवस्था इस नए बीएनएस में की गई है।
Thank you.
जी थैंक यू.